Hello everyone, I am chandni painkra, student M.Sc 3rd semester Botany, Government College Ara, Jashpur City. Today the seminar topic is photobioreactor and Raceway ponds. तो आज हम फोटोबायोरिएक्टर एंड रेसी पॉइंट्स के द्वारा एल्गी का कल्टीवेशन किस प्रकार से किया जाता है उसका अध्ययन करेंगे। तो इसमें फोटोबायोरिएक्टर देखते हैं। फोटोबायोरिएक्टर एक प्रकार का क्लोज सिस्टम होता है। इसमें माइक्रो एल्गी को कल्चर किया जाता है और इसमें इसमें प्रकाश आसानी से अंदर प्रवेश करता है क्योंकि यह एक पारदर्शी टैंक होता है। और फोटोबायोरिएक्टर ऐसा बायोरिएक्टर है जिसमें प्रकाश स्रोत का उपयोग फोटोट्रोपिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म की खेती करने के लिए किया जाता है। फोटोट्रोपिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म की खेती किया जाता है फोटोबायोरिएक्टर में और यह आर्टिफिशियल वातावरण में एल्गी को कल्चर करने का विधि होता है। उसके बाद फिर फोटोबायोरिएक्टर का टाइप्स देखें तो पहला है tubular photobioreactor. Tubular photobioreactor diagram में देख ही रहे हैं कि यह एक कांच का पाइप बना हुआ है, उसमें एल्गी का कल्चर किया जा रहा है और इसमें कल्चर करने के लिए उपयोग किए जाने वाले फोटोबायोरिएक्टर्स ट्यूब के समान ही होता है, जैसे आवश्यकता के अनुसार उसमें फल्ट करके निश्चित स्थान पर उसे रखा जाता है। और इसमें एल्गी को कल्चर के लिए उचित मात्रा में पोषक पदार्थ डाला जाता है। कल्चर करने के लिए उचित मात्रा में इसमें पोषक पदार्थ डाला जाता है और कल्चर किया जाता है। और इसमें जो सी ओ टू है उसको सप्लाई करने के लिए एक स्थान छोड़ा जाता है, उससे फिर सी ओ टू मतलब उसके अंदर जाता है। और फोटोबायोरिएक्टर्स का ट्यूब या फिर प्लास्टिक पारदर्शी का होता है और इसी में ज़्यादातर प्लास्टिक के का ही उपयोग करके एल्गी का कल्चर करने, करते हैं। तो इस प्रकार से ट्यूबुलर फोटोबायोरिएक्टर के द्वारा भी एल्गी का कल्चर किया जाता है। और अगला टॉपिक टाइप है हॉरिजेंटल्स फोटोबायोरिएक्टर। हॉरिजेंटल फोटोबायोरिएक्टर में भी एल्गी का कल्चर किया जाता है। हॉरिजेंटल्स में भी एल्गी का कल्चर किया जाता है और इसमें फोटोबायोरिएक्टर का एक प्लेट के आकार की बुनियादी ज्यामिति होती है और इसी में एल्गी का कल्चर किया जाता है। अर्थात इसमें उचित तापमान नियंत्रण का एल्गी का कल्चर किया जाता है। उचित तापमान में एल्गी का कल्चर किया जाता है इसमें। और अगला टाइप है फ्लैट फोटोबायोरिएक्टर। ये, ये भी एक प्लेट के आकार, प्लेट के जैसे होता है। इसमें भी एल्गी का कल्चर किया जाता है और इसका उपयोग अक्सर प्रयोगशाला में किया जाता है माइक्रो एल्गी को कल्चर करने के लिए।
क्योंकि यह फोटोबायोरिएक्टर कल्चर की सतह पर जो विकिरण विकिरण की मापन करने के लिए सुविधा प्रदान करती है। फोटोबायोरिएक्टर में ये फ्लैट फ्लैट फोटोबायोरिएक्टर होता है, उसमें विकिरण की मापन करने के लिए यह सुविधाजनक होता है, इसलिए इसको अक्सर प्रयोगशाला में उपयोग किया जाता है। और इसका एडवांटेज देखें तो फोटोबायोरिएक्टर में अधिक जल की आवश्यकता नहीं होती है। इसमें अधिक जल की आवश्यकता नहीं होती है, कम जल से भी एल्गी का कल्चर किया जा सकता है। और यह एक प्रकार का मोनोकल्चर सिस्टम होता है, अर्थात इनकी सहायता से हम किसी भी एक विशेष स्पीसीज को कल्चर कर सकते हैं। और फोटोबायोरिएक्टर में शुद्ध व स्वस्थ रूप से एल्गी को कल्चर कर सकते हैं। इसमें शुद्ध रूप से एल्गी का कल्चर किया जाता है। और इसका डिसएडवांटेज देखें तो यह काफ़ी महँगा होता है और इसे आम आदमी इसका उपयोग आसानी से नहीं कर सकता। और इसमें जल की मात्रा के आधार पर अलग अलग मात्रा में न्यूट्रिएंट पदार्थ डाला जाता है। और यह काफ़ी कठिन मेथड होता है। फोटोबायोरिएक्टर में कल्चर करने के लिए काफ़ी कठिन मेथड होता है, इसको आम आदमी आसानी से नहीं कर सकता। उसके बाद अगला टॉपिक देखते हैं Raceway ponds. Raceway ponds यह ओपन सिस्टम होता है, अर्थात खुला तालाब होता है। और यह Raceway ponds एक आर्टिफिशियल पॉन्ड्स होता है, जिसका उपयोग एल्गी अर्थात माइक्रो एल्गी के कल्चर के लिए किया जाता है और इसे विशेष प्रकार से बनाया जाता है। डायग्राम में स्पष्ट दिख ही रहा है कितना एक ट्यूब के समान बना हुआ है और उसमें पानी भरा हुआ है और एल्गी का कल्चर किया जा रहा है, जिसमें उपस्थित पानी लगातार गति करते रहता है, बहते रहता है, ठीक। और इसी कारण इसे रेशियो कहा जाता है। डायग्राम में देख ही रहे हैं पानी पानी कितना बह रहा है और राउंडिंग राउंडिंग में एक कल्चर किया जा रहा है एल्गी का। इस प्रकार से Raceway ponds और इसका एडवांटेज देखें तो एल्गी कल्चर या माइक्रो एल्गी कल्चर में यह एक ओपन कल्चर सिस्टम काफ़ी सस्ता होता है। ये कल्चर एल्गी का कल्चर ओपन सिस्टम में काफ़ी सस्ता होता है करने के लिए और Raceway ponds में अधिक मात्रा में माइक्रो एल्गी को कल्चर किया जा सकता है। Raceway ponds में एल्गी का कल्चर एल्गी का कल्चर अधिक मात्रा में भी किया जा सकता है और यह एक निश्चित स्थान में उचित मात्रा में आवश्यकता के अनुरूप एल्गी का कल्चर कर सकते हैं। और इसका डिसएडवांटेज देखें तो इस प्रकार के कल्चर में लंबे समय तक एल्गी का देखभाल नहीं किया जा सकता, लंबे समय तक एल्गी का देखभाल नहीं किया जा सकता और ओपन कल्टीवेशन सिस्टम कुछ तेज़ी से वृद्धि करने वाले एल्गी स्पीसीज को ही इसमें कल्चर किया जा सकता है। और इसमें अचानक मौसम खराब होने पर शैवाल की गुणवत्ता पर प्रभाव पड़ता है। अगर हम Raceway ponds में एल्गी का कल्टीवेशन कर रहे हैं और बीच में अचानक से मौसम ख़राब हो जाएगा तो शैवाल में प्रभाव पड़ता है। तो इस प्रकार से Raceway ponds होता है और इसमें कल्चर किया जाता है। तो हम फोटो bioreactor और Raceway ponds में एल्गी का कल्टीवेशन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से मेरा सेमिनार टॉपिक यहीं तक समाप्त होता है। Thank you.